हेलो एवरीवन, आप सब कैसे हैं? आई होप आप सभी अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आज हम बनाएँगे हलवाई स्टाइल चना dal tadka, जो कि बहुत ही टेस्टी और बहुत ही कम समय में बनकर रेडी हो जाती है। तो चलिए दोस्तों, बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर हमने एक कटोरी चना दाल ले रखा है। मेजरमेंट के लिए आप भी को, कोई कटोरी या गिलास का यूज कर सकते हैं। तो दोस्तों, एक चौथाई भाग हमने यहाँ पर मूंग दाल ले रखा है। जो शिकायत होती है कि दाल पानी पानी सी लग रही है, तो वो शिकायत मूंग दाल डालने से दूर हो जाती है। हलवाई लोग बिल्कुल यही ही करते हैं। तो दोस्तों, आप देख सकते हैं यहाँ पर अब हम सारी दालों को अच्छे से धुल लेंगे दोस्तों। जब तक कि इसका स्टार्च नहीं निकल जाता है तब तक इसे हम मलकर धुल लेंगे। तो दोस्तों, यहाँ पर हमने तीन से चार पानी दाल को धुल लिया है। अब इसे हम 20 मिनट के लिए छोड़ देते हैं भीगने के लिए, जिससे कि गैस और टाइम दोनों बहुत कम लगेगा। तो दोस्तों, यहाँ पर 20 मिनट हो गया है। अब इसका पानी हम निकाल देते हैं और दाल को डाल देते हैं कुकर के अंदर। तो दोस्तों, यहाँ पर हमने कुकर को रख दिया गैस पर और यहाँ पर हमने डाल दिया अपनी दाल को। और अब यहाँ पर हम कुछ खड़े मसाले यूज करेंगे दोस्तों। तो खड़े मसाले में हमने यहाँ पर दो तेज पत्ता, एक इलायची बड़ी वाली, साथ ही हमने तीन से चार लौंग डाल दिया है दोस्तों। और अब यहाँ पर उसी कटोरी से हम डाल देंगे चार कटोरी पानी, जिससे कि दाल पूरी भीग जाए, यानी कि दाल के ऊपर तक पानी रहे। तो ये देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पर हमने चार कटोरी उसी कटोरी से पानी डाल दिया है। और यहाँ पर अब हम डाल देंगे कुछ मसाले। तो मसाले में हमने एक आधा छोटी चम्मच हल्दी पाउडर डाल दिया है, साथ ही यहाँ पर हमने नमक डाल दिया है। इसके अलावा मसाले में अभी और कुछ भी नहीं डालेंगे दोस्तों। और अब यहाँ पर हम डाल देंगे एक चम्मच घी। तो दोस्तों, यहाँ पर हमने डाल दिया है एक चम्मच घी, ये देख सकते हैं दोस्तों, जैसे कि हमारी दाल बाहर ना निकले। तो यहाँ पर हमने डाल दिया है एक चम्मच घी। तो दोस्तों, अब यहाँ पर हम लगा देते हैं गैस की लिड और यहाँ पर हम दो बिसन लगाएंगे दोस्तों। और उसके बाद हम गैस का फ्लेम यहाँ पर कर देंगे बंद। तो देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पर हमने लीड लगा दिया है और दो बिसन आने तक इसे हम बॉईल कर लेते हैं। तो दो बिसन आकर दोस्तों ठंडा हो गया है हमारा जो कुकर है, यानी कि प्रेशर इसका निकल गया है। और आप दोस्तों दाल देख सकते हैं, दाल अच्छे से बॉईल हो गई है। इससे ज़्यादा हमें दाल को और बॉईल नहीं करना है, ये परफेक्ट है। बिल्कुल ऐसे ही हमें दाल चाहिए। ये दाल बिल्कुल गल गई है दोस्तों, बस ऐसे खड़ी खड़ी दिख रही है। तो दोस्तों आप इसे हम रख देते हैं साइड में और फटाफट अपना तड़का रेडी करते हैं। तो यहाँ पर हमने डाल दिया है तीन चम्मच घी दोस्तों। आप चाहें तो सरसों का तेल यूज कर सकते हैं या फिर कोई भी कुकिंग ऑयल ते ऑयल जो आप खाने में यूज करते हैं उसका यहाँ पर यूज कर सकते हैं, जो भी आपको पसंद है। तो यहाँ पर हमारी घी गर्म हो गई है और अब हमने डाल दिया यहाँ पर एक आधा छोटी चम्मच जीरा और जीरा को हम चटक जाने देते हैं दोस्तों। तो ये देखिए दोस्तों, हमारा जीरा जो है चटकना शुरू हो गया है, यानी कि क्रैकल होना शुरू हो गया है दोस्तों। इसे अच्छे से हम चटक जाने देते हैं। उसके बाद आगे क्या डालना है वो भी दिखाते हैं। यहाँ पर हमने डाल दिया एक आधा छोटी चम्मच दोस्तों हींग, इससे फ्लेवर और डाइजेशन दोनों ही बहुत ही अच्छा रहता है। तो अब यहाँ पर डाल देंगे एक बारीक कटा हुआ प्याज। तो यहाँ पर हमने बड़े साइज़ का प्याज ले रखा है। अगर आप मीडियम साइज़ की प्याज ले ले दोस्तों तो यहाँ पर दो प्याज का यूज़ करना। और यहाँ पर हम प्याज को डाल दिए दोस्तों। अभी हम प्याज को चलाते हैं अच्छे से। उसके बाद आगे जो जो चीज़ें ऐड करेंगे वो वीडियो में दिखाते रहेंगे। तो दोस्तों ये देख सकते हैं हमारे प्याज का कलर जब तक चेंज नहीं होता है तब तक हम प्याज को चलाते हुए पका लेंगे। तो यहाँ पर ये देख सकते हैं दोस्तों, अभी यहाँ पर हम डाल देंगे बारीक कटा हुआ अदरक। यहाँ पर अदरक का पेस्ट नहीं डालना है दोस्तों, इस तरीके से बारीक अदरक को काट लीजिएगा, इससे फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। और अब यहाँ पर हम डाल देंगे बारीक कटा हुआ पाँच से छः कली लहसुन का दोस्तों, ये देख सकते हैं यहाँ पर लहसुन भी हमने डाल दिया है, इससे भी बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। साथ ही हमने डाल दिया एक बारीक कटी हुई हरी मिर्ची। यहाँ पर आप मिर्ची की क्वांटिटी कम ज़्यादा कर सकते हैं जितना आप तीखा खाना पसंद करते हैं। तो यहाँ पर हमारा जो है तड़का रेडी हो गया है दोस्तों। और अब यहाँ पर हम डाल देंगे एक चम्मच धनिया पाउडर, ये देख सकते हैं दोस्तों। साथ ही यहाँ पर हम डाल देंगे एक आधा छोटी चम्मच हल्दी पाउडर। ध्यान रखना दोस्तों, हल्दी पाउडर ज़्यादा यूज़ मत करना क्योंकि दाल बॉईल करते टाइम भी हमने यहाँ पर हल्दी डाल रखा है। और अब यहाँ पर हम डाल देंगे थोड़ा सा पानी, जैसे कि हमारा मसाला जले नहीं और अच्छे से पक भी जाए। तो देख सकते हैं दोस्तों, इस तरीके से हम मसाले को चलाते हुए पका लेंगे। तो देख सकते हैं दोस्तों कितना हाँ सारा ये धुआंधार तड़का आ, में से निकल रहा है। और अब यहाँ पर हम डाल देंगे कलर के लिए काश्मीरी लाल मिर्ची एक आधा छोटी चम्मच, और इसे भी हम चलाकर इस तरीके से मिक्स कर लेते हैं। तो ये देख सकते हैं दोस्तों तेल कैसे सेपरेट होना शुरू हो गया है मसाले से। अब यहाँ पर हम डाल देंगे दो बारीक कटे हुए टमाटर को इस तरीके से। और यहाँ पर अब हमने टमाटर डाल दिया है। टमाटर को अच्छे से चला लेते हैं। जब हमने टमाटर डाल दिया है तो यहीं पर अब हम स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे जितना हमें नमक दाल के अंदर चाहिए। ये दोस्तों, क्योंकि हमने पहले ही नमक डाल रखा है तो यहाँ पर बहुत थोड़ा सा नमक डालेंगे सिर्फ टमाटर को सॉफ्ट होने के लिए। इससे ज़्यादा नमक का यूज यहाँ पर नहीं करना है। और टमाटरों को हम पका लेते हैं जब तक कि हमारा टमाटर सॉफ्ट नहीं हो जाता है। तो हमारा टमाटर धीरे धीरे सॉफ्ट हो गया है। अब इसे हम कलछी से थोड़ा सा इस तरीके से दबा देंगे, जो भी टमाटर हमारे खड़े हैं वो भी इस तरीके से मैश हो जाएँगे। तो दोस्तों यहाँ पर हमारा जो है मसाला अच्छे से पक गया है और यहाँ पर अब हम थोड़ा सा मसाला निकाल लेंगे एक कटोरी के अंदर। इसका क्या करना है वो भी आगे हम वीडियो में दिखाएँगे। तो दोस्तों अब यहाँ पर हम डाल देंगे अपनी बॉईल की हुई दाल को। तो ये देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर हमने डाल दिया है दाल को इस तरीके से और दाल को अच्छे से हम मसाले के अंदर मिक्स कर लेंगे इस तरीके से। ये देखिए दोस्तों यहाँ पर इस तरीके से अच्छे से हम दाल को मिक्स कर लेंगे मसाले के अंदर, जैसे कि फ्लेवर बहुत ही अच्छा दाल में आए।
तो इस तरीके से हम चला लेते हैं। ये देख सकते हैं दोस्तों कितने अच्छे लग रहे हैं दाल का कलर और खाने में भी ये बहुत ही लाजवाब दाल बनती है। तो एक बार ज़रूर बनाइए दोस्तों, मेरे कहने से आपको बहुत ही अच्छी लगेगी ये दाल। जो आपको खड़ी खड़ी दिख रही है दाल, ऐसे टेंशन की कोई बात नहीं है दोस्तों, बिल्कुल दाल गली हुई है। तो यहाँ पर अब हम डाल देंगे आधा गिलास गर्म पानी। गर्म पानी ही डालना दोस्तों, ठंडा पानी बिल्कुल भी मत डालना। तो यहाँ पर आप जितना गाढ़ा पतला दाल खाना पसंद करते हैं उतना यहाँ पर पानी का यूज़ कर सकते हैं, यानी कि दाल पतली गाढ़ी बना सकते हैं। साथ ही हमने डाल दिया यहाँ पर एक आधा छोटी चम्मच भुना कुटा हुआ जीरा, इसे फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। और साथ ही हमने डाल दिया बारीक कटा हुआ हरा धनिया का पत्ता। और अब यहाँ पर एक तड़का रेडी करेंगे। तो यहाँ पर हमने बटर डाल दिया है तड़का पैन में दोस्तों, और बटर बटर को हम पिघलने देते हैं। साथ ही यहाँ पर हम डाल देंगे एक एक चम्मच घी। ये दोस्तों बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहें तो तड़का लगाएँ या ना चाहें तो ना लगाएँ दोस्तों, लेकिन ये बहुत ही, इससे बहुत ही टेस्टी दाल बनती है। हलवाई लोग बिल्कुल ऐसे ही तड़का लगाते हैं जिससे कि उनकी दाल को खाते ही उंगलियां चाटते रह जाते हैं लोग। तो ये देख सकते हैं दोस्तों हमारा जो है बटर गर्म हो गया है। अब यहाँ पर हम डाल देंगे एक आधा छोटी चम्मच जीरा। तो जीरा को भी चटक जाने देते हैं अच्छे से। और उसके बाद यहाँ पर हम डाल देंगे दो सूखी लाल मिर्च। इसे फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है दोस्तों। और इसको भी हम अच्छे से पक जाने देते हैं मिर्ची को भी, जिससे कि मिर्ची का कलर चेंज हो जाए। तो ये देख सकते हैं दोस्तों, इस तरीके से हम हिला देंगे ताकि हमारी मिर्ची हर तरफ से जो है पक जाए अच्छे से और इसका फ्लेवर भी बटर के अंदर आ जाए। तो इस तरीके से अगर मिर्ची का तड़का लगाते हैं दोस्तों बहुत ही अच्छा लगता है। साथ ही हमने यहाँ पर डाल दिया बारीक कटा हुआ लहसुन, इससे भी फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है दोस्तों। इसको भी हम अच्छे से चटक जाने देते हैं, यानी कि पक जाने देते हैं दोस्तों। और उसके बाद आगे क्या करना है वो सब आप वीडियो में देखते जाइए। तो दोस्तों यहाँ पर आप डाल देंगे जो हमने मसाला निकाला था एक चम्मच, उसको भी डाल देंगे। इसे कि बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा क्योंकि ये बटर में पक रहा है। बटर का टेस्ट वैसे भी बहुत ही अच्छा आता है। इसको भी हमने अच्छे से चला लिया है दोस्तों। और ये भी हमारा तड़के के अंदर पक रहा है जो मसाला भी है। और अब यहाँ पर हम डाल देंगे दोस्तों एक आधा छोटी चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आपके पास है तो डालिए, वरना आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। तो इसे कलर बहुत ही अच्छा आता है दोस्तों। तो हमारा तड़का रेडी है। हमने यहाँ पर गैस का फ्लेम कर दिया है बंद। और अब हम अपने दाल को रखते हैं इस तरीके से गैस पर और यहाँ पर हम लगा देंगे ऊपर से ये तड़का जो कि हलवाई लोग करते हैं। तो दोस्तों वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर देना दोस्तों। और अब यहाँ पर हम दाल को ढक देते हैं दो मिनट के लिए। तो दोस्तों यहाँ पर मैं भूल गई थी कसूरी मेथी डालने के लिए, तो इसको भी हमने भूनकर क्रश करके डाल दिया है। तो वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर न्यू आए हैं तो सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं ऐसे न्यू और टेस्टी रेसिपी के साथ, तब तक के लिए bye bye and take care. तो दोस्तों हमारी चना दाल तड़का खाने के लिए रेडी है। इसको हमने निकाल लिया एक सर्विंग बाउल के अंदर।